नमस्कार, स्वागत है आपका Hind TV में, जहां एक तरफ आज के टाइम में लोग अपनी एक जिंदगी ठीक से नहीं चला पा रहे, वहीं दूसरी तरफ एक ऐसे शख्स हैं जो एक नहीं बल्कि चौदह अलग-अलग जिंदगियां जी रहे हैं। हर प्रांत में अलग-अलग शादी कर इस फ्रॉड डॉक्टर ने कई महिलाओं को धोखा दिया, उनसे काफी मोटा पैसा लूटा। आपने स्पेशल छब्बीस, लेडीज वर्सेस रिकी बहल जैसी फिल्मों में फ्रॉड, धोखाधड़ी, लड़कियों को फंसाना देखा ही होगा, लेकिन एक ऐसे शख्स हैं जिन्होंने ये फिल्मी पैतरा असल जिंदगी में अपना लिया। चौवन साल के उड़ीसा के रहने वाले रमेश चंद्र ने Romeo बन कई महिलाओं को लूटा। दरअसल सोशल मीडिया के एक शादी प्रपोजल प्लेटफॉर्म यानी मैट्रिमोनियल पर रमेश ने अपनी फेक प्रोफाइल बनाई और उन महिलाओं को टारगेट करना शुरू कर दिया जो या तो तलाकशुदा होती या सिंगल मिडिल एज। ये सारी महिलाएं वर्किंग थी और एक अच्छे स्तर पर थी। उनके पद के हिसाब से ये आरोपी अपनी स्थिति बनाता और उन्हें प्रपोजल भेजता। ऐसे ही अपने फेक पोर्टफोलियो के जरिए औरतों को अपने झांसे में फंसाकर उनसे शादी करी। अपने आप को हेल्थ वेलफेयर मिनिस्ट्री का टॉप ऑफिसर बताकर इसने चौदह शादियां की। रमेश चंद्र पांच बच्चों के पिता हैं। इन्होंने अपनी पहली शादी नाइनटीन एटी टू में करी और दूसरी शादी दो हज़ार दो में। दो हज़ार दो से दो हज़ार बीस के बीच इस शख्स ने अलग-अलग महिलाओं से दोस्ती कर उन्हें झूठ बोलकर शादी की। शादी करने के बाद वह एक अच्छी रकम वसूल कर वहां से भाग जाता और नए शिकार की खोज शुरू कर देता। इस Romeo ने कोलकाता, दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद में अलग-अलग महिलाओं से शादी की। तेरह शादियों के बाद चौदहवीं शादी जो कि दिल्ली की महिला से हुई, यहां आकर रमेश फंस गया, क्योंकि दिल्ली की इस महिला ने आरोपी की हरकतें नजरअंदाज ना करके छानबीन की, जिससे सारा सच सामने आ गया और भुवनेश्वर की पुलिस ने खोज कर मिस्टर चंद्रा के सारे फेक अकाउंट्स निकाल लिए। जांच के दौरान काफी ऐसी चीजें खुलकर आईं जिन्हें देख कोई भी हैरत में पड़ जाएगा। पंजाब की सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स की महिला भी इस धोखे का शिकार हुई, जिनसे इस आरोपी ने शादी कर दस लाख रुपए लिए। इस आरोपी को पुलिस ने हिरासत में ले उस पर अंडर सेक्शन आईपीसी की धारा 498 ए, 419, 468, 471 एंड 494 लगा मुकदमा दर्ज किया है। ऐसी तमाम खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और देखते रहें Hind TV. अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन भी दबाएं ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें। हमसे जुड़े रहने के लिए अपने सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में देते रहें। हमें आपके सुझाव का इंतजार रहेगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।